Hello everyone, welcome back to another lecture session. So this is part 2 for microbes topic. Okay, ये second part of the lecture है जिसमें हम प्रियॉन और VIROID के बाद वाले टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं वायरसेस के बारे में। लास्ट लेक्चर में हमने प्रायन और VIROID के बारे में डिस्कस किया था। तो लैटिन टर्म में VIROID, द वायरस वर्ड जो है उसका मतलब होता है पॉइजनस फ्लूइड या वेनम। ओके, इसका मतलब होता है जहर। ओके, तो वायरस की जो सॉल्यूशन या लिक्विड है, जिस भी पार्ट में वायरस को आ, पाया गया, निकाला गया, उस सॉल्यूशन को नाम दिया गया लैटिन में वेनम, ऐसा कहा गया, यानी कि पॉइजनस फ्लूइड। तो वायरस को हम डिफाइन कैसे करेंगे? अल्ट्रा माइक्रोस्कोपिक है, यानी कि माइक्रोस्कोप से माइक्रोस्कोपिक से भी छोटा, उसको हम कहते हैं अल्ट्रा माइक्रोस्कोपिक। नॉन सेलुलर यानी कि उसका कोई डिफाइंड सेलुलर स्ट्रक्चर नहीं है और हाईली इन्फेक्शियस है वायरसेस। ओके, तो डिस्कवरी जो है वो कैसे हुआ था? 1886 में ऐसा देखा गया कि प्लांट्स में जो डिजीज़ हैं वो आ, देखा जा रहा था कि बस बैक्टीरिया से ही कॉज हो रहा था। ओके, 1886 में देखा जा रहा था कि प्लांट्स में जो भी डिजीजेस हैं वो बैक्टीरिया कॉज कर रही हैं। फिर एक डचमैन थे अडोल्फ मेयर नाम के, 1886 में उन्होंने क्या किया, टोबैको प्लांट को क्रश करके उन्हें दिखा कि टोबैको प्लांट में थोड़ा सा इन्फेक्शन है कहीं पे, उसको क्रश करके उसका जूस एक्सट्रैक्ट किया और फिर हेल्दी टोबैको प्लांट में उस जूस को स्प्रे कर दिया या लगा दिया। ठीक है, तो उन, उनको उन्होंने वो सोल्यूशन एक्सट्रैक्ट कैसे किया, टोबैको प्लांट टोबैको लीफ लिया और उसको क्रश किया, जूस एक्सट्रैक्ट किया, फिर उन्होंने पोर्सेलिन फिल्टर पेपर यूज़ करके जूस को फिल्टर भी किया। ठीक है, और उन्होंने देखा कि हेल्दी टोबैको प्लांट जो है उसमें इन्फेक्शन या पैचेस दिखाई देने लगे, जिसको हम टोबैको मोजाइक वायरस कहते हैं। वही वायरस जो है उसका ट्रीटमेंट उन्होंने हेल्दी टोबैको प्लांट में दिया था। फिर कुछ आ, सात साल आठ साल बाद, ओके, सो उन्होंने देखा कि 1892 में इवानोवास्की नाम के एक साइंटिस्ट थे, तो उन्होंने कहा कि जो भी टोबैको प्लांट में हुआ है वो टोबैको मोजाइक वायरस की वजह से है, वो टोबैको मोजाइक डिजीज है। ओके, और कैसे देखा गया वो, वो जो फिल्टर रह गया था, जो उन्होंने फिल्टर करके जूस निकाला था, पहले उसको कह रहे थे बैक्टीरिया, तब तक उनको पता नहीं पता नहीं था किसको क्या नाम देना है, ये कैसा ऑर्गेनिज्म है। तो इन्होंने कहा कि ये जो ऑर्गेनिज्म है आ, या फिर जो भी टॉक्सिक मटेरियल, जो भी वेनम है, पहले तो उन्होंने पॉइजनस फ्लूइड या वेनम कहा था, वो कह रहे थे कि ये बैक्टीरिया ही सिक्रीट कर रहा है, ठीक है, या तो ये एक स्मॉल बैक्टीरिया है जो फिल्टर पेपर के पोर से निकल गया, नीचे जूस में निकल गया, ठीक है, ऐसा उनका कंक्लूजन था पहले, ठीक है। तो ऐसा कुछ टॉक्सिन है या केमिकल है जो बैक्टीरिया सिक्रीट कर रहा है, जिसकी वजह से टोबैको लीफ पर वो मोजाइक पैटर्न देखने को मिल रहा है। आगे देखते हैं, फिर बेजरिंग नाम के एक साइंटिस्ट आए, उन्होंने इस एक्सपेरिमेंट को बार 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 रिपीट करके देखा और फाइनली कंक्लूड किया कि टोबैको मोजाइक डिजीज जो है वो आ, किसी MICROORGANISMS यानी कि किसी बैक्टीरिया से नहीं हो रहा, कंटेजियस लिविंग फ्लूइड से हो रहा है, है ना। कंटेजियस लिविंग फ्लूइड उन्होंने किसको बोला है? जो जूस उन्होंने टोबैको लीफ से एक्सट्रैक्ट किया था वो तो फ्लूइड है ना। कंटेजियस यानी कि फैलने वाला, लिविंग यानी कि जिंदा, फ्लूइड यानी कि वो जूस, ओके। और उन्होंने बेजरिंग ने ये नाम कॉइन किया, बेजरिंग ने क्या कॉइन किया कि ये वायरस है। इससे पहले इवानोवास्की क्या कह रहे थे कि बैक्टीरिया ही है शायद और वो कोई टॉक्सिन सिक्रीट कर रहा है, ऐसा कहा गया था। फिर उस ऐसे करते करते चालीस साल बीत गए, है ना, चालीस साल बीत बीत गए। फिर इसके शेप, नेचर, साइज के बारे में इतना ज़्यादा आइडिया नहीं था लोगों को, ठीक है, तब तक मतलब चालीस साल बीत गए। फिर 1935 में स्टैनली ने बताया, आ, उन्होंने फिर से एक्सपेरिमेंट किया, टोबैको जूस में उन्होंने अमोनियम सल्फेट डाल के जूस एक्सट्रैक्ट किया, ओके, इन्फेक्टेड टोबैको लीव्स, मैंने मतलब कि टोबैको लीव्स में जहाँ पैचेस बने हुए थे, मोजाइक पैटर्न बना हुआ था, उससे फिर से उन्होंने जूस एक्सट्रैक्ट किया और उस प्रोटीन को किस फॉर्म में कन्वर्ट किया उन्होंने, क्रिस्टलाइन फॉर्म में, यानी कि जो जूस एक्सट्रैक्ट किया था उन स्ट्रक्चर्स को उन्होंने क्रिस्टलाइन फॉर्म में कन्वर्ट किया और टोबैको लीफ के ऊपर रब कर दिया, ठीक है। फिर से टोबैको मोजाइक डिजीज देखा गया, तो इससे उनको पता चला कि वायरस जो है an autocatalytic protein that could multiply within the living cell. Autocatalytic मतलब वो अपना जो डिवीजन है वो कर सकता है, पर क्या कब करेगा, जब वो किसी लिविंग सेल के अंदर रहेगा। ऐसा उनको कैसे पता चला? क्योंकि उन्हें उसको क्रिस्टलाइज फॉर्म में करके रखा हुआ था। क्रिस्टलाइज यानी कि ड्राई क्रिस्टलाइज फॉर्म यानी कि डेड जैसा फॉर्म होता है, मरे हुए जैसा फॉर्म होता है, ओके। उस फॉर्म में उन्होंने रब किया था बस टोबैको लीव्स के ऊपर, तो उन्होंने देखा कि इन्फेक्शन हो गया, यानी कि ये क्रिस्टलाइज फॉर्म में था बाहर जब था, पर अंदर जब गया लिविंग बॉडी के अंदर तो ये तो जिंदा के जैसे एक्ट करने लगा, इसने इन्फेक्शन किया वायरस ने।
ओके, देन इस डिस्कवरी के लिए फाइनली स्टैनली को नोबेल प्राइज दिया गया इन केमिस्ट्री, केमिस्ट्री सब्जेक्ट से थे। ओके, और उनको नोबेल प्राइज मिला गया, मिला। ओके, तो जो स्टेटमेंट इन्होंने दी थी ऑटोकैटालिटिक प्रोटीन, ऑटोकैटालिटिक का मतलब होता है खुद से सब कुछ कर सके, ठीक है, ऑटोकैटालिसिस कर सके, इन्फेक्शन कर सके खुद से। पर ये जो स्टेटमेंट है इसको गलत बोला गया। Multiply within the living cell सही बात है, पर बाद में इनको बोला गया कि ये बात गलत है कि वो ऑटोकैटालिटिक है, वो मल्टीप्लाई कर सकते हैं होस्ट बॉडी को यूज करके, ये बात सही है। तो इस डिस्कवरी के लिए उनको नोबेल प्राइज मिला गया, मिला। देन और भी साइंटिस्ट आए जैसे कि बाउडेन एंड उनके कलीग्स, ठीक है। फिर उन्होंने दिखाया कि क्रिस्टलाइन प्रिपरेशन कैसे बनाते हैं वायरस के, ओके। और फिर उनका जो है मेन जो एजेंट रहता है वो आरएनए होता है वायरस का, वही इम्पोर्टेंट होता है, ओके। और जो फर्स्ट वायरस फिर डिस्कवर हुआ उसको नाम दिया गया tobacco mosaic virus, okay, and उसको इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप के अंदर देखा गया, ठीक है। किसने देखा? कौशे एंड उनके कलीग्स ने। तो ये जो अलग-अलग साइंटिस्ट के नाम है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इनके ईयर डिस्कवरीज, ओके, इनका नाम क्या है, इनका काम क्या है, ये सब बातें आप करके नोट डाउन करके रख सकते हैं, तो ये आपके लिए आसान होगा। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं। सो पॉलीगोनल या पॉलीहेड्रल टाइप ऑफ वायरस है, ये एक बैक्टीरियोफाज का एग्जाम्पल है, टी बैक्टीरियोफाज, ओके। इसका जो प्रोटीन कोट है इसको हम कैप्सिड कहते हैं, जो कि छोटे-छोटे कैप्सोमर से बना हुआ रहता है और अंदर यहाँ पे होता है डीएनए और आरएनए, उनका न्यूक्लिक मटेरियल जिसको ये प्रोटेक्ट करता है। Viruses causes disease like mumps, smallpox, in herpes, influenza, AIDS, है ना। तो ये सारे डिजीजेस देखे गए हैं। प्लांट्स में मोजाइक लीफ पैटर्न जो हमने देखा, leaf rolling, curling, yellowing, vein clearing, है ना, ड्वार्फिज्म यानी कि स्टंटेड ग्रोथ, ये सब देखा गया है। वायरसेस क्या क्या बीमारियाँ या डिजीजेस कॉज करते हैं। सो वायरॉय, वायरस और VIROID के बीच में अगर आपको कोई डिफरेंस पूछे तो हमें बताना आना चाहिए। सो वायरस न्यूक्लियोप्रोटीन पार्टिकल है, हमें पता है। न्यूक्लियस, न्यूक्लियो यानी कि उसका जेनेटिक मटेरियल, प्रोटीन यानी कि उसका कैप्सिड, न्यूक्लिक एसिड डीएनए हो सकता है, आरएनए हो सकता है, है ना। प्रोटीन कोट को कैप्सिड कहते हैं और जो कि जेनेटिक मटेरियल को कवर करता है, उसके चारों ओर रहता है, ठीक है। वायरस का साइज बड़ा रहता है। Virus infect all type of organism, virus हर तरह के ऑर्गेनिज्म को इन्फेक्शन क्रिएट कर सकता है। लेकिन इससे VIROID में क्या डिफरेंसेस है देख लेते हैं।
VIROID भी इन्फेक्शियस पार्टिकल है पर आरएनए डोमिनेटिंग, आरएनए होता है उसमें। VIROID formed of only RNA, उसमें ना प्रोटीन कोट होता है तो कोई कवरिंग नहीं होता, ओनली नेकेड आरएनए होता है, protein coat is absent. VIROID has smaller size as compare to viruses. VIROID infects only plants. यहाँ पे हमने कहा था वायरस के केस में हमने कहा था virus infects all type of organism. यहाँ पे हम कह रहे हैं इट इन्फेक्ट्स ओनली प्लांट्स। हम एग्जाम्पल देख कर आए हैं लास्ट लेक्चर्स में, लास्ट पार्ट में, ठीक है। सो, और एक एग्जाम्पल हमें दिया जाता है वायरुसॉइड्स का, ठीक है। तो ये वायरुसॉइड्स, इसमें भी आरएनए जो है वो लीनियर या सर्कुलर फॉर्म में रहता है और वायरोसॉइड जनरली नॉन इन्फेक्शियस माने जाते हैं, इसलिए इसको हम इतने डिटेल में यहाँ नहीं देख रहे हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अब हम डिस्कस करने वाले हैं रिकेट्सिया के बारे में। रिकेट्सिया भी एक बैक्टीरिया जैसा ही स्ट्रक्चर है या बैक्टीरिया ही हम कह सकते हैं। इसमें कुछ टर्मिनोलॉजीज हैं जो आप ध्यान से देखिएगा। यहाँ कहा गया है obligatory intracellular gram negative bacteria, यानी कि कंपलसरी सेल के अंदर रहने वाला ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया है। कहाँ, किसके बॉडी में पाया जाता है, किसके अंदर पाया जाता है? Ticks, lice, fleas, mites, okay, chiggers and mammals. तो ये कुछ एनिमल्स है, जनरली आर्थ्रोपोड्स हैं, इंसेक्ट्स हैं, उनके अंदर पाया जाता है और उनके आ, वो वेक्टर के जैसे काम करते हैं। जब वो हमें बाइट करते हैं तो हमारे बॉडी में रिकेट्सिया आ सकता है या मैमल्स या दूसरे एनिमल्स के बॉडी में भी आ सकता है। सो, इनमें इनका जो जेनेरा है रिकेट्सिया, ओके, एरलिचिया, ओरेंशिया, कॉक्सिलिया, इस तरह के इनके जेनेरा है, तो इसमें ये बिलोंग करते हैं, ओके, जीनस जिसको हम कहते हैं। Okay, zoonotic pathogen causes infections that disseminate in blood to many organs. So generally animals को infect करने वाला और उनके जो पैथोजन है वो कहाँ ड्रॉप करते हैं? ब्लड में, एनिमल के ब्लड स्ट्रीम में वो ड्रॉप करते हैं। कुछ एग्जाम्पल है Rocky Mountain spotted fever, rickettsial pox and other spotted fevers, typhus, ठीक है, म्यूरिन टाइफस, एपिडेमिक टाइफस, इस तरह की बीमारियां ये कॉज करता है। रिकेट्सिया डिस्कवर किया था हावर्ड टेलर रिकेट्सी ने 1909 में। ओके, इसको माइ-, लाइट माइक्रोस्कोप के अंडर देखा गया था और आर्थ्रोपोड्स इसको फैलाते हैं, माइल्टिक्स एंड लाइट, लाइस जो हैं ये फैलाते हैं, ऐसा देखा गया था।
तो रिकेट्सिया के बारे में अगर हम और जानना चाहें डिटेल में तो हम कहेंगे वो इंट्रासेलुलर पैरासाइट जो हमने पहले ही डिस्कस कर लिया था, ठीक है। ह्यूमंस और एनिमल्स को ग्राम नेगेटिव हैं, ह्यूमंस और एनिमल्स को इन्फेक्ट करते हैं, इंसेक्ट्स को वेक्टर्स, वेक्टर्स की तरह यूज करते हैं, यानी कि उनकी बॉडी के थ्रू ह्यूमन या एनिमल बॉडी में वो एंटर करते हैं, ठीक है। ब्लड स्ट्रीम से आ, वो स्प्रेड होते हैं बॉडी में और हम कह सकते हैं कि सेल्स को वो डैमेज, डैमेज करते हैं। ओके, तो यहाँ पे आप देख सकते हो इस तरह से लाइट माइक्रोस्कोप के अंदर रिकेट्सिया का डायग्राम देखा गया है। तो आप जो ये लेंदी लंबे लंबे स्ट्रक्चर्स देख रहे हो इस तरह से, ओके, इस तरह के ये दिखते हैं रिकेट्सिया लाइट माइक्रोस्कोप में। अब हम नेक्स्ट टॉपिक शुरू कर रहे हैं जो है माइकोप्लाज्मा। सो ये सबसे स्मॉलेस्ट नोन बैक्टीरियाज ऐसे कहा जाता है, इनको भी बैक्टीरिया की कैटेगरी में ही कंसिडर किया जाता है, पर सबसे छोटे बैक्टीरियाज हैं। ओके, और एंड ऑब्वियसली बैक्टीरिया की कैटेगरी में है तो उनको प्रोकैरियोट बोला जाएगा। ओके, और ऐसा माना जाता है कि उनके पास फिब्रिलियर फॉर्म ऑफ डीएनए है, है ना। उनका जो स्ट्रक्चर है वो स्पीयर से लेकर फिलामेंटस टाइप ऑफ स्ट्रक्चर देखा गया है, ठीक है। उनमें सेल वॉल नहीं होता, वो सेल वॉल लैक करते हैं, नॉन मोटाइल होते हैं, ग्लाइडिंग मोटिलिटी यानी कि ऐसे फिसल फिसल के चलते हैं, ग्लाइड करना, ओके, जैसे स्नेल्स चलते हैं उस तरह से चलते हैं। ओके, और माइकोप्लाज्मा के बारे में अगर हम डिटेल में देखना चाहें तो यहाँ पे आप एक डायग्राम देख सकते हो जहाँ पे लिखा हुआ है नो सेल वॉल, साइटोप्लाज्म है, सोल्यूबल आरएनए है, राइबोसोम है, उसका अपना डीएनए है, उसका जो सेलुलर मेम्ब्रेन है थ्री लेयर्ड है, ओके, और उनमें कुछ सोल्यूबल प्रोटीन्स पाए जाते हैं। एग्जाम्पल्स में हम देख सकते हैं कि कुछ माइकोप्लाज्मा मैन में इनफर्टिलिटी कॉज कर सकते हैं और उनके दो स्पेशीज हैं, mycoplasma hominis and mycoplasma fermentans. Okay, इस तरह से दो आ, हम कह सकते हैं स्पेशीज हैं माइकोप्लाज्मा के। माइकोप्लाज्मा न्यूमोनिया कॉजेस न्यूमोनिया, ठीक है, प्राइमरी अटिपिकल न्यूमोनिया कॉज करता है जिसको हम पैप बोलते हैं, और वो माउथ और फैरिंग्स में पाया जाता है, प्लाज्मा माइकोप्लाज्मा न्यूमोनिया। ओके, चलिए फिर हम आगे देखते हैं। अब नेक्स्ट टॉपिक है हमारा बैक्टीरिया। इसमें इंपॉर्टेंट क्या है वो डिस्कस कर लेते हैं। सो, बैक्टीरिया जो है वो प्लूरल फॉर्म में यूज़ किया जाता है, सिंगुलरली मैंने सिंगल अगर मैं रिप्रेजेंट करना चाहती हूँ, यहाँ पे मेरे पास जो डायग्राम है वो बैक्टीरियम का है, यानी कि सिंगल, सिंगुलर। ओके, So obviously they are prokaryotes and they are most abundant on earth, ठीक है। और हमने उनके कुछ फंक्शंस देखने हैं, जैसे कि, अ, सीवेज को डाइजेस्ट करते हैं, नाइट्रोजन फिक्सेशन करते हैं, है ना। ये सब इम्पॉर्टेंट है, इम्पोर्टेंस है बैक्टीरिया का। प्लांट प्रोटीन प्रोडक्शन के लिए यूज़ किया जाता है। ओके, सो इस तरह से बैक्टीरिया का कुछ फंक्शन है। आगे देखते हैं। सो बैक्टीरियाज, अ, सारे हार्मफुल नहीं होते, कुछ बैक्टीरिया हार्मफुल होते हैं, कुछ बैक्टीरिया हमारे गट में यानी कि हमारी बॉडी में भी डेवलप हो रहे हैं। ओके, कुछ बैक्टीरिया प्लांट्स को इन्फेक्ट करते हैं, ठीक है, वो सॉइल, एयर, वाटर कहीं पे भी आपको पाए जाएँगे, मिलते हैं। ओके, इनहैबिट है ये, इनहिबिट नहीं, they inhabit air, soil, water, यानी कि रहते हैं, उनका घर है। ओके, और अर्थ के हर पार्ट में बैक्टीरिया तो पाया ही जाता है, चाहे वो ऑक्सीजन हो वहाँ या ऑक्सीजन फ्री एनवायरनमेंट हो, हाई टेम्परेचर हो या लो टेम्परेचर हो, हर एक ने, नेचर के हैबिटेट में बैक्टीरिया प्रेजेंट है। ऐसी कोई जगह नहीं है जहाँ बैक्टीरिया को जिंदा रहना नहीं आता है। हाईएस्ट टेम्परेचर में भी बैक्टीरिया जिंदा रहते हैं, लोएस्ट में भी टेम्परेचर में भी बैक्टीरिया जिंदा रहते हैं। तो इस तरह के शेप्स एंड साइजेस हमने ऑलरेडी डिस्कस किए हैं। Coccus, diplococcus, okay, staphylococcus, streptococci, sarcina, tetrad. So coccus single है, मोनोकोकस भी बोलते हैं। डिप्लोकोकस यानी कि दो हैं, ठीक है। डिप्लोकोकस एनकैप्सुलेटेड यानी कि दो हैं और बाहर से कैप्सूल या कवरिंग बना हुआ है। स्टेफाइलोकोकस यानी कि क्लस्टर में प्रेजेंट है। स्ट्रेप्टोकोकस यानी कि चेन में प्रेजेंट है इस तरह से। सार्सिना यानी कि क्यूब जैसा स्ट्रक्चर बनाते हैं। टेट्राड यानी चार में प्रेजेंट है। बैसिली रॉड शेप्ड होते हैं। ओके, तो इस तरह के डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ बैक्टीरिया पाए जाते हैं, coccus, bacilli, spirilla, okay and vibrio type. चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे साइनोबैक्टीरिया यानी कि ब्लू, ब्लू ग्रीन एल्गी भी जिनको कहा जाता है। ओके, तो ये थोड़े से हटके या फिर बहुत ही इम्पॉर्टेंट माने जाएँगे क्योंकि ये कार्बोहाइड्रेट बना सकते हैं यानी कि ग्लूकोज बना सकते हैं फोटोसिंथेसिस करके, ये फोटोसिंथेसिस की करते हैं। ओके, तो इनको ट्रू बैक्टीरिया नहीं कहा जा सकता क्योंकि ये ऑटोट्रॉपिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन दिखा रहे, दिखा रहे हैं। ओके, इनके पास लाइट ट्रैपिंग पिगमेंट्स प्रेजेंट होते हैं जिनकी मदद से फोटोसिंथेसिस करते हैं। एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन भी फिक्स कर सकते हैं। ओके, तो यहाँ पे आप कुछ एग्जाम्पल देख सकते हैं, Nostoc, Anabaena and Rivularia are some examples of cyanobacteria. तो ये फ्रेश वाटर, मराइन वाटर दोनों लोकेलिटीज में पाया जाता है और ये सिम्बायोटिक एसोसिएशन भी करते हैं हायर प्लांट्स और फंजाई के साथ। So this was about the second part of the lecture, ठीक है, जिसमें हमने वायरस, माइकोप्लाज्मा, रिकेट्सिया और साइनोबैक्टीरिया के बारे में डिस्कस कर लिया। ओके, बाकी जो बचा हुआ टॉपिक है वो हम third part of the lecture में डिस्कस कर लेंगे। आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा। ये भी आपके रिटन टेस्ट और एग्जाम के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट होगा। Thank you so much.